नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। Jharkhand में सूखे से जूझ रहे किसान, अब तक 40 से 50 प्रतिशत ही धान की खेती। Jharkhand में सूखे को लेकर बुधवार तक सभी जिलों से रिपोर्ट मुख्यालय को भेजनी थी। इसमें इस बात की समीक्षा भी हो जाएगी कि राज्य में कितनी बारिश हुई है। बारिश के आकलन को लेकर सरकार ने 15 अगस्त तक की डेडलाइन तय की थी। उसमें यह तय किया गया था कि स्वतंत्रता दिवस तक इस बात को देखा जाएगा कि राज्य में कितनी बारिश होती है। कहा गया था कि इसी आधार पर आगे की रणनीति बनाई जाएगी। सूखे को लेकर होने वाली समीक्षा बैठक में किसानों को राहत देने संबंधी बातों की जा सकती थी। बैठक में बारिश नहीं होने की स्थिति में जिन खेतों में धान की फसल नहीं लग पाई, वहां किसानों को किस तरीके से राहत दी जा सकती, इस पर चर्चा की जाएगी। Jharkhand में कुल 18 लाख हेक्टेयर में धान की फसल लगाई जाती है। उसमें भी अभी तक जो जानकारी मिली है उसके अनुसार से लगभग 40 से 50 प्रतिशत ही धान की रोपनी इस साल हो पाई है। Jharkhand कांग्रेस के मंत्री करेंगे पूरे राज्य में जनसंपर्क यात्रा। दिल्ली में Jharkhand कांग्रेस की हाई लेवल मीटिंग हुई। इसमें कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ राहुल गांधी भी शामिल हुए। इस दौरान Jharkhand सरकार में शामिल कांग्रेस के मंत्रियों को विशेष जिम्मेदारी दी गई। वहीं राहुल गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे और प्रियंका गांधी की Jharkhand में जनसभाएं होंगी। बता दें, बुधवार को दिल्ली स्थित एआईसीसी मुख्यालय में 2024 लोकसभा चुनाव के संदर्भ में एक बैठक बुलाई गई। इसमें Jharkhand कांग्रेस के नेताओं के साथ पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी और केसी वेणुगोपाल की अति महत्वपूर्ण बैठक हुई। इस बैठक में पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव और Jharkhand प्रभारी अविनाश पांडे भी शामिल हुए। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस के प्रभारी अविनाश पांडे ने बैठक में चर्चा हुए मुद्दों के बारे में जानकारी दी। Jharkhand में राहुल गांधी, प्रियंका गांधी की होगी जनसभाएं। लोकसभा चुनाव 2024 में Jharkhand में कांग्रेस पार्टी के बड़े नेताओं की जनसभाएं होगी। राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, वाड्रा और कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे खुद Jharkhand में जनसभाओं को संबोधित करेंगे। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस के प्रवक्ता राकेश सिन्हा ने बुधवार को यह जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि Jharkhand प्रदेश कांग्रेस अफेयर्स कमेटी की महत्वपूर्ण बैठक दिल्ली में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी और केसी वेणुगोपाल की उपस्थिति में हुई। बैठक के बाद मीडिया को संबोधित करते हुए Jharkhand कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे ने कहा कि वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को शिकस्त देना सबसे बड़ी चुनौती है। उन्होंने कहा कि जिस प्रकार से देश में लोकतंत्र को कमजोर किया जा रहा है, लोकतंत्र का मखौल उड़ाया जा रहा है और पूरे देश में अनकही आपातकालीन की स्थिति पैदा हो गई है, यह चिंता का विषय है।
आदिवासी महिलाओं के लिए आवाज़ बुलंद करेगा सखुआ। Jharkhand में आदिवासी महिलाओं को घरेलू प्रताड़ना झेलनी पड़ती है, इसकी वह कहीं शिकायत भी नहीं कर पाती, खुटती रहती है लेकिन पुलिस के पास नहीं जा पाती। हिंसा सहने की जब उसकी क्षमता खत्म हो जाती है तो उसे डायन बताकर मार दिया जाता है। ऐसे बहुत से मामले पुलिस तक नहीं पहुंच पाते, थाने में कोई प्राथमिकी भी दर्ज कराने तक नहीं जाता। नवंबर 2022 में सखुआ ने पाँच जिलों के पंद्रह गांवों में एक सर्वे किया, जिसके बाद इस तथ्य का पता चला है। सखुआ की संस्थापक मोनिका मरांडी ने यह जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि आदिवासी समाज की महिलाओं की समस्याएं सामने ही नहीं आ रही। इस सर्वेक्षण के बाद हमें लगा कि इस विषय पर चर्चा होनी चाहिए। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष की संकल्प यात्रा 17 अगस्त से शुरू। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी की संकल्प यात्रा 17 अगस्त से 10 अक्टूबर 2023 तक सात चरणों में होगी। इसकी शुरुआत शहीद सिद्धू कान्हू की जन्मस्थली भोगनाडीह में पुष्पांजलि अर्पित कर की जाएगी। शिवगादी में भगवान भोलेनाथ की पूजा अर्चना के बाद बरहेट में पहली जनसभाएं होंगी। बता दें, राज्य को भय, भूख, भ्रष्टाचार और कुशासन से मुक्त कराने के संकल्प के साथ संकल्प यात्रा के माध्यम से राज्य के सभी 24 जिलों के दो प्रखंड की जनता के बीच 40 दिनों तक संकल्पों को साकार करने का आह्वान करेंगे। मध्य प्रदेश में फंसे गुमला के तेरह मजदूर। गुमला के मजदूरों से मध्य प्रदेश में शोषण हो रहा है। मजदूरी करने के बाद भी इन मजदूरों को पैसा नहीं मिल रहा, जिससे गुमला के मजदूर परेशान हैं। इन मजदूरों ने व्हाट्सएप से वीडियो और फोटो भेजकर समस्या बताई है। साथ ही Jharkhand सरकार व गुमला प्रशासन से मदद की भी गुहार लगाई है। मजदूरों की संख्या तेरह है। अभी ये सभी मजदूर मध्य प्रदेश के सुपुर जी पालून जी कंपनी के लिए काम कर रहे हैं। कंपनी द्वारा एमपी के भीलवाड़ा में मेडिकल साइंस कॉलेज का निर्माण कराया जा रहा है, जिसमें गुमला के सभी तेरह मजदूर काम कर रहे हैं। दो माह तक कॉलेज निर्माण में मजदूरी किया है, लेकिन एक दिन का भी मजदूरी भुगतान नहीं किया गया है। लातेहार से पत्नी के साथ Jharkhand क्रांति मोर्चा के शंकर गिरफ्तार। Jharkhand से नक्सलियों के सफाये का अभियान लगातार चल रहा है। सुरक्षा बल के जवान जंगल और पहाड़ की खाक छान रहे हैं। इसी दौरान कई नक्सली पकड़े भी जा रहे हैं तो कई नक्सली एवं उग्रवादी संगठनों के बंकर को ध्वस्त किया जा रहा है। कई बार भारी मात्रा में सुरक्षा बलों के हाथ वो हथियार भी लग रहे हैं जिसे नक्सली एवं उग्रवादियों ने जंगल में छिपा कर रखे हैं। ऐसे ही एक ऑपरेशन के दौरान बुधवार को एक उग्रवादी को उसकी पत्नी के साथ जवानों ने धर दबोचा है। इनके पास से हथियार व अन्य सामान भी बरामद हुए हैं।
Jharkhand कांग्रेस के नेताओं के साथ दिल्ली में आला कमान ने की बैठक। कांग्रेस पार्टी ने लोकसभा चुनाव की तैयारी जोर शोर से शुरू कर दी है। Indian National Development Inclusive Alliance की आने वाले दिनों में मुंबई में होने वाली बैठक से पहले कांग्रेस पार्टी ने अपने संगठन की स्थिति का जायजा लेना शुरू कर दिया है। दिल्ली में Jharkhand कांग्रेस के नेताओं ने बैठक की है। बता दें, लोकसभा चुनाव 2024 की तैयारियों पर चर्चा के लिए Jharkhand प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष समेत तमाम सीनियर लीडर्स को दिल्ली तलब किया गया। बुधवार को देश की राजधानी में कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, पार्टी के शीर्ष नेता राहुल गांधी और केसी वेणुगोपाल की मौजूदगी में बैठक हुई। बैठक में Jharkhand कांग्रेस के प्रभारी अविनाश पांडे भी मौजूद थे। बाबूलाल ने सीएम पर लगाया आरोप, शिबू सोरेन परिवार ने नाम बदलकर आदिवासियों से छीनी जमीन। Jharkhand में भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ईडी के सवालों का सामना करने का सुझाव दिया है। 40 दिनों की संकल्प यात्रा पर रवाना होने के एक दिन पूर्व उन्होंने भाजपा के प्रदेश कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर आरोप लगाया कि शिबू सोरेन परिवार के नाम बदलकर आदिवासियों की जमीन ली है। इससे संबंधित दस्तावेज मीडिया को जारी किया। दस्तावेज में दर्ज नामों का उल्लेख करते हुए कहा है कि मुंडा आदिवासी की जमीन को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पिता शिव सोरेन के नाम, दुर्गा सोरेन के जमीन की रजिस्ट्री दुर्गा प्रसाद सोरेन पिता शिव सोरेन के नाम और बसंत सोरेन की जमीन वसंत कुमार सोरेन पिता शिव सोरेन के नाम दिखाई गई। अब खुद फर्जी दस्तावेज बनाकर आदिवासियों की जमीन लूट रहा हो, उससे राज्य में मची लूट रोकने की उम्मीद नहीं की जा सकती। ऐसे सत्ता संपोषित भ्रष्टाचार से राज्य को मुक्ति दिलाने के लिए भाजपा संकल्पित है। गुमला में होगा national SC ST hub mega conclave. SC ST उद्यमियों को उद्योग धंधे से जोड़ने की पहल भारत सरकार की ओर से की गई है। इसके तहत गुमला में national SC ST hub mega conclave का आयोजन किया जाएगा। बता दें, Jharkhand के जनजातीय समुदाय के बीच छोटे मोटे उद्योग धंधे के साथ साथ व्यापारिक माहौल पैदा करने के उद्देश्य से भारत सरकार का एमएसएमई यानी सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय इन दिनों विशेष कार्य कर रही है। इसके तहत गुमला में 18 अगस्त को national SC ST hub conclave का आयोजन किया जाएगा। Jharkhand में सुखाड़ की स्थिति का आकलन के लिए जल्द होगी उच्च स्तरीय बैठक। Jharkhand में सामान्य से कम हुई बारिश ने किसानों के साथ ही कृषि विभाग को भी चिंता में डाल दिया है। आंकड़ों का अध्ययन किया जा रहा है, जिसके बाद विभाग कोई फैसला लेगा। फिलहाल ताज़ा आंकड़े आए हैं वह चिंताजनक हैं। राज्य में अभी तक सामान्य से अड़तीस प्रतिशत कम हुई मानसून की बारिश की वजह से कृषि पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा है। स्थिति अभी भी कमोबेश 2022 वाली ही है। 2022 में राज्य के 22 जिलों के 226 प्रखंडों को सुखाड़ प्रभावित घोषित किया गया था। कृषि निदेशालय के अनुसार इस साल पिछले वर्ष की अपेक्षा स्थिति थोड़ी बेहतर जरूर है, लेकिन आच्छादन का इस वर्ष का रिपोर्ट भी चिंताजनक ही है। राज्य के 24 में से सिर्फ तीन जिले साहिबगंज, गोड्डा और सिमडेगा में सामान्य वर्षपात हुई है, जबकि 21 जिलों में सामान्य से कम वर्षा हुई है।
Jharkhand में 201 किलोमीटर नई रेल परियोजना की मंजूरी। मोदी सरकार ने Jharkhand के धनबाद, गिरिडीह, हजारीबाग और कोडरमा में 201.608 किलोमीटर रेल योजना को सोननगर अंडाल मल्टी ट्रैकिंग परियोजना के तहत मंजूरी दी है। केंद्रीय कैबिनेट ने बुधवार को मौजूदा नेटवर्क में तेईस सौ उनचालीस किलोमीटर जोड़ने के लिए सात रेलवे परियोजनाओं को मंजूरी दी है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने बुधवार को बत्तीस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए की अनुमानित लागत वाली सात रेलवे परियोजनाओं को मंजूरी दी, जिससे उत्तर प्रदेश, बिहार, Jharkhand, पश्चिम बंगाल, तेलंगाना, उड़ीसा और गुजरात जैसे राज्यों को कवर करने वाले मौजूदा नेटवर्क में तेईस सौ उनचालीस किलोमीटर की दूरी जुड़ जाएगी। हजारीबाग में नूडल खाने से एक ही परिवार के पाँच लोग बीमार। Jharkhand के हजारीबाग में नूडल खाने से पाँच लोग फूड पॉइजनिंग के शिकार हो गए। नूडल्स खाने के बाद पहले दो बच्चों फिर महिलाओं की तबीयत बिगड़ी तो सभी को आनन फानन में अस्पताल ले जाया गया। पांचों को एच एम पी एच में भर्ती कराया गया। यहां उनकी हालात गंभीर बनी हुई है। जानकारी के मुताबिक मंगलवार को स्वतंत्रता दिवस के दिन उत्तरी शिवपुरी कृष्णा नगर की गली संख्या आठ में इन सभी ने नूडल बनाकर खाया था। इसके बाद उन्हें उल्टी, पेट दर्द और ऑक्सीजन की कमी होने लगी। इसके बाद आनन फानन में सभी को अस्पताल ले जाया गया। बीमार सभी लोगों का पैतृक घर कटमसांडी के ग्राम शाहपुर में है और ये सभी एक ही परिवार के लोग हैं। चाईबासा मुठभेड़, दो करोड़ के दो नक्सली माओवादी समेत तेईस नामजद पर एफआईआर दर्ज। चाईबासा में सोमवार की रात हुई मुठभेड़ के बाद पुलिस ने टोटो थाने में भाकपा माओवादी के तेईस नामजद आरोपियों के अलावा करीब एक दर्जन अज्ञात माओवादियों पर एफआईआर किया है। दर्ज एफआईआर में एक करोड़ के इनामी पोलित ब्यूरो मेंबर मिसिर बेसरा, केंद्रीय कमेटी सदस्य पतिराम मांझी के साथ साथ कांडे होनहंगा, अश्विनी सुकयाम, सुशांत सालुका, कायम सांगे अंगरिया, अमित मुंडा, पिंटू लोहरा, अपटन मोछू, सोहन लालू, संदीप रापा, सिंगराय देवान, राजेश अमन पगला, पांडु सुशील को आरोपी बनाया गया है। Jharkhand में तीन दिन तक बारिश। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक राज्य के कई स्थानों पर आज गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होगी, जबकि राज्य के दक्षिणी भागों, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा और सरायकेला खरसावां में कहीं-कहीं भारी बारिश भी हो सकती है। सत्रह और अठारह अगस्त को राज्य में लगभग सभी स्थानों पर गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होगी। वहीं उन्नीस अगस्त को राज्य में कई स्थानों पर गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा होगी। बीस अगस्त को राज्य में कुछ स्थानों पर गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा होने की संभावना है। वहीं इक्कीस और बाईस अगस्त को भी कई स्थानों पर गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा होगी। इसके अलावा राज्य के कुछ जिलों में अठारह अगस्त तक भारी बारिश का अलर्ट भी जारी किया गया है। धन्यवाद।